बात करूँ सब्जेक्ट की तो आपका इंग्लिश लैंग्वेज होगा, अप्लाइड मैथमेटिक्स होगा, अप्लाइड फिजिक्स होगा, अप्लाइड केमिस्ट्री होगा, fundamental of electrical and electronics engineering का सब्जेक्ट होगा, एनवायरमेंटल स्टडीज़ का सब्जेक्ट है, इंजीनियरिंग ग्राफिक्स का सब्जेक्ट है, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी है, internet of things and artificial intelligence, बहुत ही जनरल वर्कशॉप प्रैक्टिस है, इसका प्रैक्टिकल होता है, स्टूडेंट सेंटर्ड एक्टिविटीज़ है, ये भी एक प्रैक्टिकल सब्जेक्ट है। तो अब बात करते हैं कि थर्ड सेमेस्टर में क्या है, क्योंकि फर्स्ट और सेकंड का फर्स्ट ईयर में कंबाइन जो है वो हो चुका है। तो अब बात करते हैं कि जो थर्ड सेमेस्टर में सब्जेक्ट है वो non conventional source of energy का है, computer application in electrical engineering है, electrical and electronics engineering materials का, इलेक्ट्रॉनिक्स सेकंड का है, जहाँ भी सेकंड है इसका मतलब इसका आगे अगला वॉल्यूम आने वाला है। Electrical engineering design and drawing first है, इलेक्ट्रिकल वर्कशॉप प्रैक्टिस फर्स्ट है, estimating and costing in electrical engineering का सब्जेक्ट है। वहीं पे एक आपको दिया जाता है सॉफ्ट स्किल की ट्रेनिंग, ये प्रैक्टिकल है और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगर आपकी सॉफ्ट स्किल अच्छी है तो आपको आसानी से जॉब मिल जाता है। तो यहाँ पे अगर सॉफ्ट स्किल फर्स्ट है, आगे के सेमेस्टर में सेकंड थर्ड आगे ऐसे ही जाता है। तो आप बात करते हैं कि फोर्थ सेमेस्टर में आपका क्या कुछ सिलेबस रहने वाला है। तो इलेक्ट्रिकल मशीन्स फर्स्ट होगा, electrical measuring and instruments and instrumentation होगा, और वहीं पे installation and maintenance of electrical equipment का सब्जेक्ट है, डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स का सब्जेक्ट है, electrical engineering design and drawing second का सब्जेक्ट है, इलेक्ट्रिकल वर्कशॉप प्रैक्टिस सेकंड का सब्जेक्ट है, और अगेन सॉफ्ट स्किल सेकंड का यहाँ पे एक प्रैक्टिकल है। और कई स्टेट्स में क्या होता है कि जो फोर्थ सेमेस्टर के बाद ट्रेनिंग होती है, कुछ पे एट वीक का होता है और कहीं पे जो है फोर वीक का होता है। तो जो भी आप ट्रेनिंग बाहर कहीं ट्रेनिंग पे जाते हैं, इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग पे, और उसके बाद नेक्स्ट सेमेस्टर में आपको जो आपका ट्रेनिंग का प्रोजेक्ट होता है वो सबमिट करना पड़ता है। अगर फोर वीक की ट्रेनिंग है तो पचास नंबर के होते हैं, अगर एट वीक की ट्रेनिंग है तो हंड्रेड मार्क्स का होता है। अगर आप किसी और टॉपिक पे वीडियो देखना चाहते हैं कि फिफ्थ सेमेस्टर में क्या कुछ सब्जेक्ट रहने वाला है, तो इलेक्ट्रिकल मशीन सेकंड का सब्जेक्ट रहेगा, इलेक्ट्रिकल पावर का सब्जेक्ट रहेगा फर्स्ट का, programmable logic controllers and micro controllers का सब्जेक्ट होगा, और ये एक इलेक्टिव सब्जेक्ट होगा जिसमें आपको इंस्ट्रूमेंटेशन, ऑटो इलेक्ट्रिक और solar panel installation and maintenance में से कोई एक चूज करना होगा। यूटिलाइजेशन ऑफ इलेक्ट्रिकल एनर्जी का भी सब्जेक्ट होगा, यूई इसको भी शॉर्ट फॉर्म में बोलते हैं। आप चाहे तो वीडियो रोक करके लिख लें या मेरे को सुन के भी आप लिख सकते हैं। और फिर आपका आएगा एक मेजर प्रोजेक्ट वर्क, जिस प्रोजेक्ट वर्क में आपको एक प्रोजेक्ट दिया जाएगा, उस नेक्स्ट सेमेस्टर में आपको उसका प्रोजेक्ट का जो है रिपोर्ट सबमिट करना होगा। और यहाँ पे भी आपको मिलेगा सॉफ्ट स्किल थर्ड की ट्रेनिंग, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और अब बात करते हैं कि आपका सिक्स सेमेस्टर में क्या कुछ रहने वाला है। Electrical engineering conservation and management का सब्जेक्ट रहेगा, इलेक्ट्रिकल पावर सेकंड का सब्जेक्ट रहेगा, industrial electronics and control of devices का सब्जेक्ट है, एंटरप्रेन्योरशिप डेवलपमेंट एंड मैनेजमेंट बहुत ही इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है। ये तीन चार ऐसे सब्जेक्ट्स नए सिलेबस में ऐड करे गए हैं ना, जो आपको जॉब दिलाने में बहुत ज़्यादा मदद करेगा अगर आप प्राइवेट सेक्टर में जॉब ढूंढ रहे हैं तो। और साथ ही साथ आपका होता है एक मेजर प्रोजेक्ट वर्क छठे सेमेस्टर में।
इसमें क्या होता है कि आपको एक प्रोजेक्ट असाइन कर दिया जाता है, या तो ग्रुप में होता है या आप इंडिविजुअली होता है, वो कॉलेज टू कॉलेज डिपेंड करता है और स्टेट टू स्टेट भी। तो जैसा भी होता है उसमें आपको क्या होता है, एक प्रोजेक्ट दे दिया जाता है, आप उस पर अगर ग्रुप वाइज है तो ग्रुप में मिलकर काम करते हैं, अगर आप इंडिविजुअल वाइज है तो आप अकेले उस प्रोजेक्ट को तैयार करते हैं, फिर वो रिपोर्ट सबमिट करते हैं जिसमें आपका वाइवा लिया जाता है। और फिर आपका यहीं पे दिया जाता है छठे सेमेस्टर में भी सॉफ्ट स्किल फोर्थ की ट्रेनिंग, ताकि जब आप तीन साल बाद डिप्लोमा कोर्स करके बाहर जाते हैं तो आपको जॉब लेने में बहुत ही आसानी, कोई आपको इसलिए जॉब से ना निकाले कि आपकी सॉफ्ट स्किल अच्छी नहीं है, आप ठीक से बात नहीं कर पाते हैं या आप लोगों को कम्युनिकेट नहीं कर पाते। तो ये सॉफ्ट स्किल की बहुत ज़्यादा डिमांड है।